नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी ड्रिंक को बनाकर दिखाऊंगा दोस्तों, जो आपके शरीर की 300 से अधिक बीमारियों का इलाज कर सकती है। दोस्तों, यदि मैं आपसे पूछूं कि आपके शरीर में बीमारियों का कारण क्या है, तो दोस्तों आप सीधा एक ही जवाब आएगा कि यदि हमारा पेट सही होगा तब हमें कोई भी बीमारी नहीं लगेगी। यानी इस पेट के कारण ही हमारे शरीर में बीमारियों का जन्म होता है। और दोस्तों, यदि मैं आपको ऐसी ड्रिंक के बारे में बता दूं जो आपके पेट की इन सभी बीमारियों का इलाज कर दे, तो मेरे भाइयों आपको कभी कोई भी बीमारी नहीं होगी, क्योंकि हर बीमारी का कारण कहीं ना कहीं पेट से ही जुड़ा होता है। हर बीमारी कहीं ना कहीं पहले शुरुआत में पेट से जुड़ी होती है और वो पेट से बीमारी बनकर उसके बाद ही बड़ी बीमारियां बन जाती हैं। दोस्तों, यदि हमारा पाचन मजबूत होगा, हम जो खाएंगे वो पच जाएगा, तो दोस्तों हमारे शरीर के अंदर कमजोरी भी नहीं आएगी, ताकत की कोई कमी नहीं होगी, हड्डियां हमारी वज्र के समान मजबूत होंगी, तो दर्द से जुड़ा कोई रोग नहीं होगा, क्योंकि जो खाएंगे वो शरीर में लगेगा और हम सांड जैसी ताकत हमारे शरीर के अंदर रहेगी, तो दर्द कहां से आएगा दोस्तों, कहीं से भी नहीं आएगा। दूसरा, यदि हमारा पाचन मजबूत है, जो हम खाएंगे वो हमारे शरीर में लगेगा, तो हमें डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल, ब्लड प्रेशर और दिल की बीमारियों का भी सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि जो पोषक तत्व हम खा रहे हैं वो हमारे शरीर में लगेंगे। यानी जो हमने जैसा खाया वैसा हमारे शरीर में लगा और बीमारियां तो अपने आप ही दूर हो जाएंगी जब उनके होने की कोई कमी ही नहीं होगी। यानी हमारे शरीर में कोई भी बीमारी होती है वो किसी न किसी विटामिन या मिनरल की कमी के कारण होती है और वो सभी दूर हो जाएंगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ऐसा ही आपके लिए नुस्खा लेकर आए हैं जो आपको पेट के सभी रोगों से छुटकारा दिला देगा, आपके पाचन को मजबूत कर देगा और पेट की भयंकर से भयंकर यदि आपको गैस बनती है, कब्ज की समस्या है या acidity की समस्या है, सबको दोस्तों दूर कर देगा। और वैसे भी कुछ मेरे भाइयों को तो पूरा दिन गैस बनती रहती है, यदि वो इस नुस्खे का सेवन करेंगे तो उनके पाद आने भी बंद हो जाएंगे और उनकी ये समस्या बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। और दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए जो आपको तीन मुख्य सामग्री चाहिए वह भी दोस्तों आपको अपने घर पर ही मिल जाएंगी, आपको कहीं बाहर से लाने की जरूरत नहीं है। तो चलिए आपको पहले बताते हैं कि वो ड्रिंक आपने बनानी कैसे है। दोस्तों, इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको सिर्फ तीन सामग्री की आवश्यकता है। पहली चाहिए जीरा, आपने आधा चम्मच जीरा लेना है, आधा चम्मच ही धनिया लेना है और आधा चम्मच ही आपने लेनी है सौंफ। जैसे कि ये हमने आधा आधा चम्मच ले ली। अब आपने इन तीनों को एक गिलास पानी में भिगोकर रख देना है और ये पूरी रात भर ऐसे ही आपने ढककर रखा रहने देना है और अगली सुबह आपने इस पानी को उबाल लेना है और उबाल कर अब इस पानी को छान लीजिए। वैसे आप बिना छाने भी सेवन करेंगे तो कोई नुकसान नहीं है दोस्तों। और सारे पानी को आप एक साथ उसमें सेंधा नमक, शहद और आधा नींबू का रस मिला लीजिए और दोस्तों आपका नुस्खा रेडी है। लेकिन यदि आपको अधिक acidity रहती है स्टार्टिंग में, तब आपने नींबू का प्रयोग नहीं करना है, तब आप इसमें नींबू रहने दें, क्योंकि फिर ये आपकी उसका इलाज करेगा। आप उसके बाद उस नींबू का डालकर सेवन कीजिए। तो दोस्तों आप इसको सुबह खाली पेट गट गट करके पी जाइए और दोस्तों समझिए आपके सभी तरह के पेट के रोगों का इलाज हो गया, आपका पाचन मजबूत हो गया, कब्ज, गैस और acidity की समस्या आपको नहीं होगी। अब ये काम कैसे करेगा दोस्तों? डाइजेशन के लिए फायदेमंद होता है जीरा। दोस्तों पाचन तंत्र अच्छे से काम नहीं करता, इसलिए हमारे शरीर में बीमारियां होती हैं। इसलिए जीरा इस प्रकार की सभी समस्याओं के लिए कारगर दवा है। यह पोटासियम, कैल्शियम, कॉपर आदि से भरपूर होता है, जो आपकी स्किन को सॉफ्ट रखने में मदद करता है, जिससे आपका पाचन मजबूत होता है। दूसरा, आपके वजन को कम करेगा धनिया। धनिया में बहुत सारे मिनरल और विटामिन होते हैं जो आपके शरीर से एक्स्ट्रा वाटर वेट को कम करने में मदद करते हैं और इससे आपका वजन कंट्रोल में रहता है। धनिया के बीजों में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो बहुत से स्किन संबंधी समस्याओं को भी ठीक करने में बहुत अधिक कारगर है। यानी ये आपके वजन को तो कम करेगा ही करेगा, इसके साथ में आपके चेहरे पर भी ग्लो लाएगा। तीसरा, सौंफ। दोस्तों सौंफ का यदि आप सेवन करते हैं तो इससे आपके चेहरे पर प्राकृतिक चमक आती है, क्योंकि सौंफ में कूलिंग इफेक्ट होता है, जिस कारण इस समस्या से ये आपको राहत दिलाती है, acidity जैसी समस्याओं का इलाज करती है। इसमें कैल्शियम, सेलेनियम और जिंक जैसे आवश्यक मिनरल भी होते हैं जो आपके शरीर में ऑक्सीजन और हार्मोन्स को संतुलित करते हैं और इनके कारण होने वाली बीमारियों का इलाज करते हैं। तो दोस्तों देखा, इन तीन चीजों का मिश्रण, जीरा, सौंफ और धनिया का मिश्रण आपके लिए कितना कारगर है। और दोस्तों आपने भी इस नुस्खे को ऐसे बनाना है और अपने पेट से जुड़े सभी तरह की बीमारियों का घर बैठे ही इलाज कर देना है। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।